हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये सोमवार का दिन है और सुबह का टाइम है, करीब सवा पाँच हो रहे होंगे और मैं आ गई हूँ छत पे, आपको ये पौधे दिखा रही हूँ। कुछ फूल खिले हुए हैं। तो अभी बारिश होने के बाद ना थोड़ी सी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, पौधे भी कुछ अच्छे हो गए हैं, नहीं तो गर्मी इतनी ज़्यादा थी, धूप से ना पौधे पूरा झुलस गए थे। तो अभी जस्ट बारिश हुई भी है, थोड़ा सा, बहुत तेज़ नहीं हुई है, थोड़ी सी बारिश हुई है और बादल पूरा घिरा हुआ है। और उमस ऐसे ही है, उमस बनी हुई है, मतलब उमस में कोई कमी नहीं है। अभी जब तक ना दो तीन दिन लगातार बारिश नहीं होगी ना, तब तक जो है मौसम जो है ठंडा नहीं होगा। अभी बारिश ऐसे ही आधे घंटे एक घंटे ऐसे ही हो रही है। इधर ये देखिए, ये जट्रोफा बोला जाता है इस पौधे को। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही हार्डी प्लांट है, कोई केयर नहीं करनी पड़ती है, ऐसे ही चलता रहता है। और ये देखिए बादल जो है, थोड़े बहुत बादल हैं और उसी में जो है धूप भी निकलने की थोड़ी थोड़ी तैयारी हो रही है। तो सुबह का मौसम तो आजकल काफ़ी अच्छा हो जाता है, लेकिन फिर वही दोपहर में इतनी उमस होती है ना, मतलब अभी सात आठ बजे के बाद ही उमस स्टार्ट हो जाती है। तो मैंने अपने लिए गर्म पानी किया था, वही मैं पी रही हूँ। पानी मैंने पहले ही गर्म कर लिया था, पानी ज़्यादा गर्म हो गया था तो मैंने रख दिया था। और फ्रिज से मैंने दूध वगैरह ये सब निकाल लिया है। तो बस सुबह सुबह ना थोड़ा सा ये होता है ना, उठने के बाद जो है आधे घंटे लग जाते हैं अपने जो है शरीर को एक्टिव करने में, थोड़ा सा टाइम लगता है, तुरंत उठ के हम बिल्कुल झटपट नहीं चलने लगते हैं। तो बस पानी पीने के बाद यहाँ पे मैं झाड़ू लगा रही हूँ। तो आज मुझे थोड़ी सी जल्दी हो रही थी, तो इस वजह से ना मैं पानी ऐसे पीने बैठती हूँ तो थोड़ा सा दस पाँच मिनट बैठ ही जाती हूँ, उसके बाद फिर स्टार्ट करती हूँ काम। लेकिन आज मैंने पानी पिया और तुरंत फिर मैं झाड़ू लगाने लगी। तो बस वही किचन में और ये बरामदे में झाड़ू लगा दूँगी। तो और कल ना मैंने अचार बनाया था वो अमड़े का, तो उस वजह से ज़्यादा फैल भी गया था। शाम को बनाया था तो उसके बाद झाड़ू लगाया नहीं, बस ऐसे ही कपड़े से थोड़ा बहुत पोंछ दिया था, सामान सारे हटा दिए थे, झाड़ू मैं नहीं लगा पाई थी, शाम काफ़ी हो गया था तो उस वजह से थोड़ा सा फैला भी था। झाड़ू लगाने के बाद यहाँ पे आ गई हूँ किचन में और यहाँ ये मटर मैंने भिगाए हैं। तो आप देखेंगे तो बोलेंगे कि मटर के छोले बहुत ज़्यादा बनाती हो, तो हफ्ते में ना एक दिन तो मटर के छोले मैं बनाती ही बनाती हूँ। तो मेरा फ़िक्स है, मतलब किसी दिन हफ्ते में एक दिन ही मटर के छोले ज़रूर बनते हैं। एक दिन चने की दाल और एक दिन जो है मसूर की दाल। तो तीन दिन तो ये फ़िक्स ही रहता है कि तीन दिन सुबह के ही टाइम मैं बनाती हूँ, रात को नहीं बनाती हूँ। तो ये दाल सुबह बनती है ना, तो फिर इसके साथ सब्जी की ज़रूरत नहीं होती है, छोले बनते हैं तो।
तो बस यहाँ पे कुकर में मैं रख दे रही हूँ, नमक डाल दे रही हूँ और तेल थोड़ा सा डाल दूँगी। उसके बाद चलूँगी एक्सरसाइज करने। ये छोले तब तक होते रहेंगे। तो एक्सरसाइज करने के बाद आऊँगी तो फिर आगे का काम जो है करूँगी। तो बस यहाँ पे मैं एक्सरसाइज कर ले रही हूँ और उससे पहले मैंने थोड़ा सा ये जो आप सबको ना पूरा दिखाने में जो है बहुत ज़्यादा ये वीडियो वैसे भी मेरा थोड़ा सा लंबा हो भी जाता है, मुझे कमेंट भी आते हैं कि वीडियो थोड़ा सा छोटा बनाया करो, पर पता नहीं जैसे मतलब मैं स्किप करती हूँ, कट भी करती हूँ, लेकिन सब कुछ बताने में दिखाने में थोड़ा सा वीडियो लंबा हो ही जाता है। तो यहाँ पे मैं बहुत ही फास्ट कर रही हूँ, लेकिन इसको बहुत धीरे धीरे किया जाता है एक्सरसाइज और योगा। मतलब आप ये मत सोचिएगा कि इसको इतना जल्दी जल्दी किया जाता है, मैंने स्पीड हाई कर रखी है। तो योगा करने में और एक्सरसाइज ये दोनों करने में मुझे आधे घंटे पूरे लग जाते हैं सुबह के टाइम, और मैं इसे स्किप ना कर सकती हूँ ना छोड़ सकती हूँ। मॉर्निंग में ये मेरा बहुत ही ज़रूरी काम है, इससे ना मुझे बहुत ही फ़ायदा मिलता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो योगा करने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में, चाय बनाई मैंने और चाय पी भी ली थी। थोड़ा सा मतलब वही बर्तन वगैरह जो इधर रखे हुए थे उन सबको हटाया बढ़ाया, और यहाँ पे जो है फिर मैंने कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में वही तेल, जीरा, तेज़पत्ता, हींग डालने के बाद प्याज डाल दी है। छोले हो गए हैं तो इसको मैं एक बाउल में निकाल दे रही हूँ। इधर मैं चावल भी रख दे रही हूँ, तो साथ के साथ जो है खाना बन जाएगा। और आजकल खाना ना थोड़ा सा मैं और जल्दी बनाती हूँ, इनको थोड़ा अब जो है और जल्दी जाना होता है, मतलब पौने आठ तक ये कोशिश करते हैं कि मतलब निकल जाएं। तो मुझे खाना लगभग सात, साढ़े सात, सात चालीस ऐसे मतलब कंप्लीट कर लेना है, उससे ज़्यादा मतलब लेट होगा तो फिर इनको लेट होने लगता है। तो बस यहाँ पे मैंने मसाले वगैरह डाल दिए, चावल भी रख दिया और यहाँ पे आ गई हूँ बिस्तर सही करने। तो आज क्या है ना, सावन का पहला सोमवार है, तो मुझे पूजा करनी है, घर पे भी थोड़ा सा अच्छे से पूजा करना है और मंदिर भी जाना है। तो बस मैं इसी वजह से थोड़े से जल्दी जल्दी काम कर रही हूँ, बिल्कुल भी मतलब रुक नहीं रही हूँ कि ये सब काम जल्दी से हो जाएंगे ना, तो फिर मैं नहा धो के जो है घर पे भी पूजा करूँगी, उसके बाद मंदिर भी जाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने रोटी बना ली है और इनको खाना दे दिया था और टिफ़िन भी ये जा चुके हैं। और अभी आटा थोड़ा सा मैंने ऐसे ही रखा हुआ है ना, तो अभी पापा के लिए रोटी बनानी है, तो बस वो नहाएंगे। अभी इतना सुबह रहता है ना, तो वो इतनी सुबह तो खाना खाएंगे नहीं, थोड़ा सा उनको आधे घंटे टाइम लग जाता है, आधा घंटा पैंतालीस मिनट ऐसे। तो मैं उतने में जो है इधर का काम तब तक निपटा लेती हूँ कि जब तक वो नहाएंगे खाना खाएंगे तो तब तक मैं इधर का सारा काम निपटा लूँ। तो बस यहाँ पे जो बर्तन वगैरह थे उनको धुल ले रही हूँ और सिंक वगैरह सब साफ़ कर लूँगी कि बाद में मुझे रोटी बनाने के बाद ना सिर्फ प्लेटफॉर्म और गैस यही दोनों साफ़ करने रहेंगे। तो इसे साफ़ करने के बाद चलूँगी जो है झाड़ू लगाऊँगी फिर से और डस्टिंग करूँगी। तो काम तो ये डेली वाले ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा जैसे घर पे रहना होता है या बाहर नहीं निकलना होता है तो थोड़ा सा रिलैक्स होता है कि नहीं, वैसे काम सुबह का ना जल्दी जल्दी कर लिया जाए तो अच्छा ही रहता है। जितनी जल्दी काम निपट जाते हैं ना उतना ही सही रहता है। और अगर हम थोड़ी सी लापरवाही या थोड़ा सा आलस करते हैं ना तो पूरा दिन जो है ऐसे ही कामों में ही निकल जाता है। और थोड़ा सा अगर स्पीड हम तेज़ करते हैं सुबह के टाइम तो हमारा सारा काम जो है झटपट से हो जाता है। तो वहाँ पे सिंक वगैरह सब कुछ साफ़ कर लिया है मैंने और यहाँ पे आ गई हूँ डस्टिंग करने। तो सामान मैंने कुछ रात को ही समेट दिए थे, लेकिन फिर भी वही है, सुबह कुछ न कुछ फिर ऐसे ही फैला हुआ मिल ही जाता है। ऐसा नहीं है कि हम अगर रात को सब आ, सामान जगह जगह से रख दे तो फिर सुबह हमें वैसे ही मिले, कुछ न कुछ सामान इधर उधर रखे रहते ही हैं। और जो सामान हमने समेट के रखा भी है उस पर भी धूल गंदगी पड़ी ही रहती है, तो उनको पोंछना ज़रूरी हो जाता है। तो जो चीज़ सामने है इसे तो हम छोड़ नहीं सकते, उसे करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और अगर हम छोड़ भी देना तो रोज़ के रोज़ काम बढ़ते जाते हैं, इसलिए डेली रूटीन में ये सब काम होते रहते हैं तो सही रहता है, घर साफ़ सुथरा रहता है, देखने में अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पे फिर डस्टिंग वगैरह करने के बाद मैं आ गई हूँ, मैंने रोटी बनाई पापा के लिए और अभी गैस साफ़ कर ले रही हूँ। सारा कुछ मैंने पहले ही समेट दिया था, सिर्फ रोटी बनानी थी और ये प्लेटफॉर्म और गैस साफ़ करना था। इसके बाद दूध रख दूँगी यहाँ पे, तो मेरा काम ख़त्म हो जाएगा। बस पोछा लगाऊंगी पूरे घर में, उसके बाद जाऊंगी नहाने। तो थोड़ा सा मतलब इनके जाने के बाद ना मैं तुरंत काम करने नहीं उठी थी, तो चाय पिया मैंने, तो पंद्रह बीस मिनट लग गए थे, बैठ गई थी। तो वही थोड़ा सा मोबाइल देखने लगी तो थोड़ा सा लेट हो गया बस। उसके बाद यहाँ पे जो है मैं नहा के आ चुकी हूँ और वही थोड़ा सा तैयार हो रही हूँ मंदिर जाने के लिए। घर पे पूजा मैंने कर लिया है। तो घर पे ना ये हो रहा था जैसे साड़ी पहन के इतनी गर्मी लग रही है इस समय ना, इत, उमस इतनी ज़्यादा है ना कि पूछिए मत, बहुत ज़्यादा उमस है। तो मैंने घर पे पहले जल्दी जल्दी पूजा कर ली, क्योंकि फिर नहाने के बाद तैयार होने लगती तो टाइम लग जाता और मंदिर की सफाई भी करनी थी। तो घर पे पूजा हो गई है, अभी बस मैं तैयार होके फिर चलती हूँ मंदिर में पूजा करने। तो यहाँ पे कंघी करके ना मैं ऐसे ही जूड़ा ही बना ले रही हूँ। वैसे भी मेरा बाल इस समय इतना ज़्यादा गिर रहा है ना, और गर्मी इतनी ज़्यादा है कि खुला भी नहीं छोड़ सकती, और इस तरह क्लचर लगाए लगाए ना बाल और ख़राब हो रहे हैं। लेकिन क्या करूँ, जो है बर्दाश्त भी नहीं होता है। बाल गर्दन पे या इधर लटके होते हैं ना, मुझसे खुले बाल बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होते हैं। ठंड का मौसम रहता है तब तो चल जाता है, लेकिन गर्मियों में तो बिल्कुल भी नहीं चल पाता है।
तो बस मेरा सारा मेकअप हो गया, मैं बहुत ज़्यादा मेकअप वगैरह नहीं करती हूँ। बस यहाँ पे साड़ी ओढ़ ले रही हूँ। तो ये देखिए मैं तैयार हो चुकी हूँ। तो यहाँ घर पे देखिए मैंने पूजा कर ली है, आप सब भी दर्शन कर लीजिए। यहाँ भोले बाबा की भी मैंने पूजा कर ली है, तो आप सभी प्रणाम कर लीजिए। और सारा सामान भी मैंने ले लिया है मंदिर ले जाने के लिए यहाँ थाली में। तो चलिए मिलते हैं फिर मंदिर में, सामान मैं ले ले रही हूँ। तो मंदिर में आ गई हूँ और भीड़ नहीं थी, ये अच्छा हुआ कि सारे लोग पूजा करके जा चुके थे। तो गाना बज रहा था यहाँ पे ना, बहुत ही अच्छा लग रहा था, मतलब एकदम ना माहौल बन जाता है इस तरह से गाना वगैरह भक्ति के बजते हैं तो। तो बस मैं यहाँ पे पूजा कर ले रही हूँ और ना बहुत ही अच्छा लग रहा था। मेरा तो मन हो रहा था कि यहीं पे मैं बैठ जाऊँ आधे एक घंटे, लेकिन वही है टाइम उतना नहीं रहता है। तो ये मंदिर ना पास ही में है, बस पाँच मिनट या सात मिनट ऐसे ही लगते होंगे। और बहुत ही खूबसूरत सा मंदिर है, छोटा सा ही है लेकिन बहुत प्यारा मंदिर है। उधर जो है पार्वती माँ का बना हुआ है और इधर साइड में एक तरफ हनुमान जी हैं बस, और अंदर कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है, बाहर जो है गणेश जी ऊपर चौखट पे हैं। तो बस मैं यहाँ पे पूजा जैसे किया जाता है, देखिए मतलब मुझे उतना बहुत ज़्यादा आता नहीं है पूजा करना, बस मतलब श्रद्धा होनी चाहिए। और मैं ये जानती हूँ ये ये चढ़ाया जाता है, जो जो मुझे पता रहता है बस मैं ऐसे ही चढ़ा देती हूँ, पूजा कर लेती हूँ। और कच्चा दूध मैं ले आई थी शिव जी के लिए अभिषेक करने के लिए।
हाय एवरीवन, हर हर महादेव। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो मैं आ गई हूँ अभी मंदिर से और इतनी ज़्यादा उमस है ना कि गर्मी से बिल्कुल हालत ख़राब हो गई है। तो बारिश लग रहा है अभी एक आध घंटे में होगी, इतनी उमस है ना तो बारिश तो होगी, अगर अभी नहीं हुई तो शाम तक तो होना ही होना है। धूप है वैसे अभी। तो टाइम सवा बारह हो रहे हैं अभी। जल्दी जल्दी करने में भी ना थोड़ा बहुत लेट हो जाता है, लेकिन ये था कि मंदिर में भीड़ नहीं थी, सब लोग मतलब पहले ही पूजा कर लिए थे, बहुत लोगों ने कर लिया था। और शाम को लग रहा है वहाँ पे कुछ प्रोग्राम वगैरह है, बज रहा था डीजे वगैरह, तो हो सकता है कुछ हो।
तो पूजा हो गई, सारा काम हो ही चुका है। अब लग रही है भूख, तो अब पेट पूजा करना है जो है <laughs> क्योंकि इसके बिना जो है ना व्रत मैं नहीं हूँ, क्योंकि जो है पहले रहती थी लेकिन बीच में तबीयत मेरी थोड़ी सी ख़राब हो गई ना तो छूट गया। तो अभी जो है ये लोग थोड़ा सा डांटने लगते हैं कि व्रत मत रहा करो, तो मैंने सोचा पूजा ही कर लूँ। और ऐसे ना पूजा हो ही नहीं पाती है, आ, ऐसे और दिनों में हम सोचें कि पूजा कर लें मंदिर में जाके, तो वो नहीं हो पाता है। और ऐसे टाइम पे जैसे सावन है या नवरात्रि ये सब है ना, तो इसी बहाने जो है हम मंदिर में जाके पूजा कर लेते हैं। तो चल रही हूँ बस, अब ये साड़ी जो है निकलेगा क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, बर्दाश्त नहीं हो रहा है। और अभी ना वो जब मैं पूजा करने जा रही थी तभी मैंने ऑनलाइन कुछ ऑर्डर किया था, तो वो आ गया है। तो चलिए आपको दिखा भी देती हूँ कि क्या आया है।
तो इसको खोल लेती हूँ पहले, फिर देखते हैं इसमें क्या है। तो चार दिन हो गया था लगभग इसको ऑर्डर किए हुए। और अभी फ़्लिपकार्ट का क्या है ना, बिल्कुल टाइम से सब देते हैं। पहले तो था ऐसा, सर्विस बहुत अच्छी थी, लेकिन अभी ना थोड़ा सा डिस्टर्ब चल रहा है। बिल्कुल टाइम से नौ को था ये, अभी दस को आया है। तो ये देखिए, ये है बर्तन रखने वाला बास्केट, जो बर्तन धो के हम रखते हैं। तो मुझे ये बहुत मतलब काफ़ी दिन से मैं सोच रही थी ना कि इस बास्केट को मंगाऊं, क्योंकि ये नीचे से जो है पानी वगैरह इसमें से निकल जाता है, इसलिए ये अच्छा रहता है। लेकिन ये है कि पूरे परिवार का पूरा बर्तन जो है इसमें नहीं आएगा, बस मुझे जैसे कम बर्तन धोने होते हैं तो इसमें सही रहेगा।
तो वीडियो का एंड यहीं पे कर रही हूँ। ब्लॉग आज का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब।